इन्वायरमेंट में पानी लिमिटेड तो नहीं है, है तो अनलिमिटेड। कईयों के घर में पूरा दिन पानी आता है, कईयों के घर में सुबह शाम आता है। और ये वॉल्स कभी-कभी इतनी ज्यादा भारी होती हैं कि उस पर्टिकुलर एरिया में अर्थक्वेक्स आने के चांसेस भी काफी बढ़ जाते हैं। ये एक मैप में आपको सारे डैम्स मिल जाएंगे, सारे। हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel science and fun education पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। And I am your educator Reema Ghai and exam booster series का एपिसोड थ्री लेके आ गई हूं, जिसमें geography का ही थर्ड चैप्टर water resources करेंगे एकदम शॉर्ट में। तो इस सीरीज में दोबारा से रिकॉल कर दूं, हम हर एक चैप्टर को अंडर 10 टू 12 मिनट्स में कवर करते हैं और एंड ऑफ the video पे आपको मिलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो एग्जाम पीओवी से काफी इंपॉर्टेंट है। आइए शुरू करते हैं आज की सेशन को, that is water resources. तो बच्चों इतना प्यारा इजी पीजी चैप्टर है क्योंकि पानी के बारे में बात की गई है। तीन ही मेजर क्वेश्चन इसमें से इंपॉर्टेंटली बनते हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। तो आपको पता है इन्वायरमेंट में पानी लिमिटेड तो नहीं है, है तो अनलिमिटेड, लेकिन fresh water limited in nature है। यानी कि जितनी ज्यादा पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग जो पानी है वो तो भैया कम ही है, क्योंकि जितना भी पानी अवेलेबल है, देखा जाए तो थ्री फोर्थ एरिया हमारे ग्लोब का पानी से कवर्ड है, लेकिन इतना सारा पानी जो है वो फिट फॉर ड्रिंकिंग नहीं है। जो फिट फॉर ड्रिंकिंग वाटर है, जो साफ पानी है, वो तो मात्र बहुत बहुत कम है। तो इसीलिए पानी को सेव करना हमारी ड्यूटी बनती है। And we all know water is a renewable resource. Now question ये आता है कि वाटर स्कार्सिटी के कारण क्या-क्या है। तो बच्चों वाटर स्कार्सिटी का मतलब होता है पानी की कमी। आप खुद ही सोचिए ना, इसका आंसर हम लर्न क्यों करें, क्योंकि इसका आंसर तो हम बना के भी लिख सकते हैं। जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी पानी की कमी होगी, हम वेस्ट फेंकेंगे पानी की कमी होगी, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होगा पानी की कमी होगी, है ना भाई, केमिकल पेस्टिसाइड यूज करेंगे, यूज करेंगे पानी की कमी होगी। So availability of water resources अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग समय पे अलग अलग है। कईयों के घर में पूरा दिन पानी आता है, कईयों के घर में सुबह शाम आता है, कईयों के घर में ऑल्टरनेटिव डे पे आता है, कईयों के घर में हफ्ते में एक बार आता है। तो वाटर स्कार्सिटी होती है इमॉडरेट यूज, यानी कि ओवर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वाटर से। जब भी हम ओवर इरिगेशन करते हैं या वो जगहें जहां पे पहले से ही पानी की कमी है ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं, वहां पानी की स्कार्सिटी हो जाती है। तो water resources तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग अवेलेबल हैं। मेजर कारण क्या हो गया इसका? Over exploitation, over irrigation and bad quality of water because of humans only. हम लोग जो वेस्ट फेंकते हैं जिसकी वजह से पानी जो है वो खराब है।
अब इसमें एक मेजर सेकंड टॉपिक जो आता है वो आता है डैम्स का। एग्जाम में डैम्स के या तो फायदे पूछे जा रहे हैं या पूछे जा रहे हैं नुकसान बता दो। तो पहली बात तो डैम्स को मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स क्यों कहा जाता है? तो डैम्स को मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मल्टीपल you know purposes को फुलफिल करते हैं। जैसे कि इनकी अच्छाइयां अगर बताएं तो ये हमें हेल्प करते हैं इरिगेशन के लिए पानी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, वाटर सप्लाई करने में, फ्लड कंट्रोल करने में बड़े-बड़े गेट्स लगाए जाते हैं, and recreation of aquatic animals, breeding करवाना, इस सब में ये मदद करते हैं। ये तो हो गए भैया सारे डैम्स के फायदे कि देखो क्या क्या टूरिज्म अट्रैक्ट करते हैं, टूरिज्म आते हैं ना भैया देखने। टेहरी डैम हम लोग गए थे अभी रिसेंट छुट्टियों में भी घूमने गए थे टेहरी, वहां डैम भी गए थे हम। तो साइड इफेक्ट्स क्या है लेकिन इन डैम्स के, इनकी कुछ बुराइयां भी तो हैं बच्चों। जो डैम्स बनाए गए थे फ्लड्स को कंट्रोल करने के लिए वही फ्लड्स ले आते हैं, क्योंकि कभी-कभी पानी का बहाव इतना तेज होता है कि वो उस परत को, उस गेट को तोड़ देता है और पूरे के पूरे गांव बहते चले जाते हैं। हैबिटेट खराब होती है एक्वाटिक लाइफ की, रिवर्स को फ्रेगमेंट करना पड़ता है, बांटना पड़ता है, क्योंकि बड़ी-बड़ी वॉल्स लगती है ना, और ये वॉल्स कभी-कभी इतनी ज्यादा भारी होती हैं कि उस पर्टिकुलर एरिया में अर्थक्वेक्स आने के चांसेस भी काफी बढ़ जाते हैं। इसी के ऊपर बनाए गए कई आंदोलन जैसे कि नर्मदा बचाओ आंदोलन एंड टेहरी डैम आंदोलन। ये आंदोलन बनाए गए थे डैम्स के अगेंस्ट। नर्मदा बचाओ आंदोलन था उन लोगों के लिए जिन्हें डिस्प्लेस होना पड़ा बिकॉज ऑफ डैम फॉर्मेशन। आपने डेवलपमेंट चैप्टर में भी पढ़ा है, जब डैम बनाया जाता है तो उसके आसपास के लोकेलिटी के लोगों को डिस्प्लेस किया जाता है। उसको प्रिवेंट करने के लिए उस एनजीओ ने ये मूवमेंट चलाया था, और साथ-साथ एनवायरमेंट को बचाने के लिए। जब भी डैम बनेगा रिवर के नीचे फ्लोरा एंड फौना डिस्टर्ब होगी, दबेगी, मरेगी, खराब होगी। ये भी इसका एक डीमेरिट है। बहुत ये आ गया, लोकल पीपल को डिस्प्लेस होना पड़ता है। तो ये सारे इसकी बुराइयां हैं। तो या तो अच्छाइयां पूछ लेंगे कि dams are the temples of modern India, या फिर इसकी बुराइयां पूछ लेंगे कि भैया फ्लड के लिए बनाया था लेकिन इन्होंने ट्रिगर करा है फ्लड को, या इसके डीमेरिट्स बताइए, सीधे सीधे पूछ लेंगे या घुमा के पूछ लेंगे, कैसे भी। अब इसी के चलते वन मार्कर में यहां से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है, बहुत ज्यादा मतलब एक ये वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है, हौज़ खास वाला। Hydraulic structure in ancient India का मतलब है कि पुराने एंशिएंट इंडिया में किस तरीके से जो वो है वाटर वो सेव किया जाता था, क्या तरीका था जिससे पानी को सेव किया जाता था। तो बेटा जी पहली सेंचुरी में श्री श्रृंगावपुर नियर इलाहाबाद में सोफिस्टिकेटेड एक सिस्टम बनाया गया जिसमें गंगा के पानी को प्रिजर्व किया जाता था, उसके फ्लो को रोका जाता। जैसे यमुना है, during the time of Chandragupta Maurya dams, lakes बनाए जाते थे। एविडेंसेस ने बताया है कि इरिगेशन भी काम करती है। जैसे क्या होता है, जहां पे खेती हो रही है उस जगह को खाली कर दिया जब खेती नहीं हो रही और वहां पानी सेव हो रहा है रेन वाटर का।
यहां से वन मार्कर बहुत आता है कि फोर्टीन सेंचुरी में हौज खास में एक टैंक बनाया गया जो आसपास के एरिया को पानी भी देता था इरिगेशन के लिए और नीड्स को फुलफिल भी करता था जब वाटर की कमी होती थी। तो यहाँ से वन मार्कर बन जाता है। ये आपका नर्मदा बचाओ आंदोलन जो मैंने अभी आपको बताया डिस्प्लेस्ड पीपल के लिए किया गया था, सर्वाइवर्स के लिए। ये एक मैप में आपको सारे डैम्स मिल जाएंगे, सारे। रिहांद हो गया, यहाँ आपके भैया सरदार सरोवर डैम हो गया, राणा प्रताप सागर हो गया, तो जो भी मैप आ रहे हैं, हीराकुंड डैम हो गया, तहरी डैम हो गया, यहाँ पे आपका हो गया तहरी डैम, भाखड़ा नंगल, ज्यादातर सालाल, तहरी, ये काफी आ रहे हैं एग्जाम में, काफी आ रहे हैं। ओके जी, तो भैया अब आता है लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का, जो कि है रेन वाटर हार्वेस्टिंग, बारिश के पानी को सेव करना। अगेन पॉपुलेशन इतनी ज्यादा, पानी लिमिटेड, तो पानी को तो जिस भी तरीके से आ रहा है उसको सेव करना है। फ्रेश वाटर बेटा ग्राउंड वाटर भी होता है, सरफेस रन ऑफ भी होता है, लेकिन रेन वाटर वैसे तो फ्रेश होता है, ग्लेशियर्स भी फ्रेश वाटर होते हैं, लेकिन जब तक वो नीचे आते हैं तो वो गैसेस के साथ मिल मिल के खराब हो जाता है। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग बेसिकली एक ऐसा सिस्टम है जिससे हम पानी को सेव करते हैं और वो अलग-अलग तरीके से किया जाता है। एक होती है rooftop rain water harvesting system, यानी कि छत पे एक पाइप कनेक्ट कर दी जाती है और वो जाके या तो नीचे टैंक में घुसती है या फिर वो घर, घर ये देखो एक ये वाले टैंक में भी घुस सकती है या घर के टैप में भी सीधा जाके जुड़ सकती है। पहला बारिश का पानी को ऐसे ही वेस्ट होने देते हैं क्योंकि ये छत साफ करता है, पाइप साफ करता है। दूसरे पानी से इसको सेव करना शुरू कर दिया जाता है। Who will tell me in the comment section which was the first state to impose rain rooftop rain water harvesting as compulsory? किसने किया था? मैं एंड में आंसर भी बताऊंगी। अच्छा जी, इसी को अलग-अलग नाम से किया जाता है बेटा, गर्ल्स एंड कुल्स, ये हिली एरियाज में होता है। क्या कर दिया जाता है? गड्ढे खोद दिए जाते हैं, उसका नाम कर दिया गर्ल्स एंड कुल्स। गड्ढे खोद दिए, उसमें पानी सेव हो रहा है, उसको यूटिलाइज कर लेंगे इरिगेशन के लिए, पौधों के लिए, किसी भी चीज के लिए। Rooftop rain water harvesting Rajasthan में तो काफी फेमस है ही। अब आ गया भैया एग्रीकल्चरल फील्ड्स को भी खाली किया जाता है। क्या कर दिया जाता है? अगेन एग्रीकल्चर फील्ड्स को खाली कर दिया जाता है, उसको बोला जाता है खादिन्स इन जैसलमेर एंड जोहद्स इन राजस्थान। खादिन्स और जोहद्स, राजस्थान और जैसलमेर। जोहद जे वाले में नहीं है, यानी कि उल्टा है, जे के जैसलमेर खादिन्स एंड आर जे राजस्थान जोहद्स। जे के ये कंफ्यूज हो जाते हो क्योंकि एक नंबर में आता है जैसलमेर खादिन्स, आरजे, आरजे होते हैं ना रेडियो जॉकी, आरजे हो गए आपके राजस्थान और जौहद, वन मार्कर में आते हैं ये। बस लास्ट आ गया आपका बैम्बू ड्रिप इरिगेशन। भैया बहुत साल पुराने, बहुत साल, 200 साल पुराने का ये सिस्टम है, अब ज्यादा नहीं चलता है। ये बैम्बू की स्टिक्स देख रहे हो आप, बैम्बू की स्टिक्स को इस तरीके से जोड़ा जाता है, ऐसे ऐसे, और इसको सीधा खेतों तक, पौधों तक लेके जाया जाता है। ड्रॉप बाय ड्रॉप यहाँ से पानी गिरती है। क्लास एट्थ में पढ़ा आपने ड्रिप इरिगेशन, ये कुछ उस तरीके से है। ये ड्रिप इरिगेशन करने में हेल्प करता है। बैम्बू के ही चैनल्स होते हैं, जब भी रोड आती है चैनल्स ऊपर हो जाते हैं, वैसे ये स्लैंटिंग मोड में बनाए जाते हैं, ऐसे स्लैंटिंग होते हैं। बेटा जी सारी पीपीटीज टेलीग्राम पे मिल जाएंगी शॉर्टकट की, ये शॉर्ट शॉर्ट वाले की सारी पीपीटीज मिल जाएंगी। दैट्स इट। पाइप से ही यहाँ पे पानी भेजा जाता है। अब इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट डैम्स के मेरिट्स डीमेरिट्स बच्चों नहीं करोगे तो आपकी गलती है। Rain water harvesting one marker भी बनते हैं, क्यों नीड है ऐसा भी आ जाता है। एंड कैसे आप वाटर को कंजर्व कर सकते हो या वाटर स्कार्सिटी क्यों होती है, बस इन्हीं में से सवाल आ रहे हैं। मिड टर्म में बोर्ड में आते आते तो ये यार ये, अ, केस बेस में चला जाता है, इतनी वैल्यू नहीं रखता, पर मिड टर्म में इनमें से क्वेश्चंस आ रहे हैं। That's it, that's all for the water resources chapter. आपको आप मुझे कमेंट्स में बताना है। अच्छा, आपने आज से मैंने पहले एक सवाल पूछा था तो उसका आंसर है तमिलनाडु। तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जिसने कंपलसरी कर दिया roof top rain water harvesting, compulsory, compulsory. जो नहीं कर रहा उसको फाइन भुगतना होगा। अब आपको मुझे कमेंट्स में बताना है कि नेक्स्ट आपको इस सीरीज में किस चैप्टर का एग्जाम बूस्टर चाहिए, क्विक रिवीजन चाहिए। मैं ऑलरेडी रिसोर्सेज फॉरेस्ट के डाल चुकी हूं, this one is of water resources. Next आपको कौन सा चाहिए जल्दी से कमेंट्स में बता देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि वो लोग भी पांच पांच मिनट टू एक्स पे देखते हो ना तुम लोग, पांच पांच मिनट में चैप्टर्स को रिकॉल कर सके। So guys, see you all in the next episode of this exam booster series. तब तक पढ़ते रहिए।